Dehradun Defence Academy, where excellence is the only aim.
Good everyone, 2021 का जो NDA का एग्जामिनेशन है, जो पहला एग्जामिनेशन है, वो 18 अप्रैल को है। अब NDA के एग्जामिनेशन में अपीयर होने से पहले कुछ बेसिक चीज़ों की जानकारी बहुत ज़रूरी है। तो शुरू करते हैं हम लोग रिटन पार्ट से कि रिटन पार्ट में किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, क्या-क्या सब्जेक्ट्स हैं और कितने क्वेश्चंस हैं, कितनी नेगेटिव मार्किंग है, कितने पॉजिटिव मार्क्स तुमको मिलेंगे हर सही क्वेश्चन के। देखिए, जो आपके पेपर होंगे, जो पहला एग्जामिनेशन होगा वो मैथ्स का होगा और मैथ्स में टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप फेस करेंगे 120। इसमें ढाई घंटे का आपको टाइम मिलेगा, टोटल मार्क्स होंगे आपके 300 मार्क्स का ये एग्जाम होगा मैथ्स का। मार्क्स पर क्वेश्चन 2.5, अगर आपने सही क्वेश्चन किया तो आपको 2.5 मार्क्स मिलेंगे और अगर आपने कोई क्वेश्चन गलत किया तो उसके आपके 0.83 मार्क्स काट लिए जाएंगे। ठीक है, तो ये हो गया हमारा मैथ्स का जो written एग्जामिनेशन होगा। 120 क्वेश्चन, 300 मार्क्स, ढाई घंटे का टाइम है। अगर सही किया तो 2.5 मार्क्स आपको मिलेंगे और गलत किया तो 0.83 मार्क्स आपके काट लिए जाएंगे। मैथ्स में अगर चैप्टर वाइज एनालिसिस हम लोग देखेंगे भाई किस चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो set theory, relation and function से 15, एवरेज 15 से 17 क्वेश्चंस हम आप, अ, लगभग हर साल देखते हैं। कभी ये 14 हो जाते हैं, कभी 13 हो जाते हैं, लेकिन इसी रेंज में लगभग ये रहेगा। कैलकुलस में 7 से 8 क्वेश्चन हैं, ट्रिग्नोमेट्री से 15 क्वेश्चन आते हैं और ये रेगुलरली 15 क्वेश्चन आते हैं। ट्रिग्नोमेट्री बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए, ज्योमेट्री से 10-12 क्वेश्चन हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर से 3 क्वेश्चन हैं, कॉनिक सेक्शन से 3 से 4 क्वेश्चन हैं, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल से 1 या 2 क्वेश्चन आते हैं। कुछ चैप्टर्स और है। प्रोबेबिलिटी से 8 से 9 क्वेश्चन आएंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस एंड इनइक्वलिटी से 12 क्वेश्चंस हैं, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन से 3 क्वेश्चंस हैं, लॉगरिथम से 1 से 2 क्वेश्चन आएंगे, मैट्रिसेस एंड डिटरमिनेंट से 4 से 5 क्वेश्चंस, वेक्टर अलजेब्रा से 7 से 8 क्वेश्चंस, मिसलेनियस मतलब जो, अ, किसी पर्टिकुलर चैप्टर से नहीं है 5 से 7 क्वेश्चन, और इस तरीके से लगभग 120 क्वेश्चन आपको टोटल फेस करना है। आपको ये देखना है कि जिन चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं यानी उनका वेटेज ज़्यादा है, अपनी तैयारी करते हुए ज़्यादातर ध्यान इन्हीं चैप्टर्स पे देना है। जहाँ से 1 या 2 या 3 क्वेश्चंस आ रहे हैं, ये चैप्टर आपको बाद में पढ़ने हैं, बाद में तैयार करना है। ज़्यादातर आपका फोकस उन चैप्टर से होना चाहिए जहाँ का वेटेज ज़्यादा है, जहाँ से ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप फेस करने वाले हैं। चलिए, इसके बाद आप जीएटी का पेपर करेंगे face. Total number of questions जो आपको जीएटी में आएंगे, जीएटी का मतलब है यहाँ इंग्लिश प्लस जीके और प्लस जीएस, यानी इंग्लिश ग्रामर और वोकेबलरी का जो भी, अ, सेक्शन आता है, जनरल नॉलेज और जनरल साइंस, इन सब के मिला के आपको 150 क्वेश्चंस फेस करना है। इन 150 क्वेश्चन के लिए आपको 2.5 घंटे का टाइम मिलेगा। टोटल मार्क्स आपको इसके मिलेंगे 600। एक क्वेश्चन सही करने पे आपको 4 नंबर मिलेंगे और अगर क्वेश्चन आपने गलत अटेम्प्ट किया तो उसकी नेगेटिव मार्किंग क्या है 1.33। यहाँ पे आप नोट कर लीजिएगा कि क्वेश्चन छोड़ने का कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती। सही करेंगे तो 4 और गलत करेंगे तो 1.33 आपको काट लिए जाएंगे। चलिए, इसके बाद में अगर आपने लगभग 33% अगर आपने स्कोर किया, वो जो पूरा का पूरा पेपर था रिटर्न वाला, उसमें आपने देखा होगा कि भाई टोटल जो एग्जामिनेशन है वो 900 नंबर का है, दैट इज 300 मैथ्स और प्लस 600 जीएटी का। इस 900 नंबर में से अगर आपने लगभग 350 नंबर स्कोर कर लिए तो इसका मतलब आपका रिटर्न क्वालिफाई हो गया। तो 900 नंबर के रिटर्न एग्जामिनेशन में से आपको सिर्फ साढ़े तीन सौ, तीन सौ साठ, तीन सौ सत्तर number to be on safer side लेके आना है, तो आपका मान लीजिएगा कि आपका रिटर्न एग्जामिनेशन निकल गया। चलिए उसके बाद में जो एसएसबी है, एसएसबी भी है आपकी दो, आपकी ये 900 नंबर की होगी। एसएसबी में क्या होगा, डे वन जब आप जाएंगे तो 5 दिन की एसएसबी है, तो पहले दिन में क्या होगा, picture perception and description test होगा। डे टू पे क्या होगा, साइकोलॉजी टेस्ट होगा। Day 3 group testing, officers task होंगे। डे 4 पे इंटरव्यू होगा और डे 5 पे कॉन्फ्रेंसेस होंगे। तो ये पूरा का पूरा एसएसबी का करिकुलम है। 900 नंबर की एसएसबी होगी। इसमें भी आपको लगभग लगभग 300 के आसपास, 300 अगर to be on safer side अगर आप मान लीजिए कि 380 या 400 की रेंज में अगर मार्क्स ले आते हैं तो बहुत अच्छा है। तो कुल मिला के टोटल अगर आपके, अ, ये यहाँ पे मान लीजिए कि 400 यहाँ ले आए आप और वहाँ पे 370 ले आए, तो कुल मिला के अगर आपके नंबर 770 के आसपास कहीं टोटल बैठते हैं तो यू आर रिकमेंडेड। तो ये है NDA की पूरी की पूरी प्रिपरेशन का खाका, written plus SSB। I hope कि ये जो जानकारी मैंने आपको दी है ये आपके लिए, अ, काम करेगी। Good day.